अब मोधी मैं हुआ गाउं गाउंवालों ने बदला गाउंगा नाम गाउंगा हुआ नामकरन देश में मोधी लहर किस चरम पर है? इसका अंदाजा इस बात से साफ लगाया जा सकता है कि अब गाउंग गाउंग भी मोधी मैं होने लगा है मोधी सरकार की एक से बढ़कर एक योजना अब गाउं गाउं घर घर पहुँच रही है और पट्री पर ला रही है ग्रामीन इलाकों का विकास क्योंकि सबका साथ सबका विकास करना ही मोधी सरकार का कहना है मध्यपर्देश के जाबुआ जिले में मौजूद भगत फलिया में ऐसा विकास हुआ कि गाउं वालों ने मोधी के नाम पर गाउं का नाम करन ही कर डाला सरकार की हाउसिंग स्कीम स्वच भारत अभियान के तहट सौचाले बनाने का भियान और मन्रेगा की जलक इस गाउं में देखी गई इस योचा के चलते जहां गाउं वालों ने अपने कच्छ घरों के बजाए कौंक्रीट के मकान बनवा लिये तो वहीं हर घर में मौजूद सौचाले से गाउं में सौचता है इनी चीजों से प्रभावित हुए गाउं वालों ने सर्व सम्मत्य से गाउं का नाम बदलने का फैसला किया और भग्या फलिया से बदलकर रख दिया मोधी फलिया जिस मोट से गाउं की शुरुआत होती है वहां लगे साइन बोट पर ना सर्फ गाउं का नाम मोधी फलिया लिखा है बलकी गाउं में कितने लोग हैं और प्रधानमंत्री आवास स्योजना के तहत गाउं में कितने घर बने हैं इसकी भी जानकारी बड़े बड़े अक्षरों में लिके गई है 476 अबादी वाले इस गाउं को आज मोधी फलिया से जाना जाता है